नमस्कार बच्चों, आज के वीडियो लेक्चर में हम ट्रॉफिक लेवल्स तथा ECOLOGICAL PYRAMIDS के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। अब तक के लेक्चर्स देखकर आप यह जानते हैं कि इकोसिस्टम्स में फूड चेन अथवा खाद्य श्रृंखलाएँ पाई जाती हैं। खाद्य श्रृंखलाएँ जीवों का एक रेखीय क्रम होता है जिसके द्वारा न्यूट्रिएंट्स तथा एनर्जी एक ऑर्गेनिज्म से दूसरे ऑर्गेनिज्म में फ्लो करती है। इसी फूड चेन में प्रत्येक जीव की एक निश्चित स्थिति होती है जिसे ट्रॉफिक लेवल कहा जाता है। सभी ऑर्गेनिजम्स जिनकी सिमिलर फीडिंग हैबिट्स होती हैं वे फूड चेन में इकट्ठे एक समूह का निर्माण करते हैं जिसे ट्रॉफिक लेवल कहा जाता है। अतः ट्रॉफिक लेवल फूड चेन में जीवों की स्थिति का आइडिया देता है। दिए गए चित्र में आप ट्रॉफिक लेवल के कंसेप्ट को अच्छे तरीके से समझ सकते हैं। किसी भी इकोसिस्टम में सोलर रेडिएशन को फिक्स करने का कार्य ग्रीन प्लांट्स के द्वारा किया जाता है। सूर्य की ऊर्जा का तथा अन्य पदार्थों का उपयोग करके ये भोजन बनाते हैं, अतः इन्हें प्राइमरी प्रोड्यूसर्स भी कहा जाता है। प्राइमरी प्रोड्यूसर्स सदैव फूड चेन का आधारीय भाग ग्रहण करते हैं तथा ये फर्स्ट ट्रॉफिक लेवल या प्रथम पोषण स्तर बनाते हैं। अब इन प्राइमरी प्रोड्यूसर्स के द्वारा बनाए गए भोजन का उपयोग शाकाहारी करते हैं, जो कि इन प्लांट्स से भोजन प्राप्त करते हैं। क्योंकि ये उपभोग कर रहे हैं भोजन का, अतः इन्हें प्राइमरी कंज्यूमर्स, प्रथम बार उपभोग कर रहे हैं बनाए गए भोजन का, अतः इन्हें प्राथमिक उपभोक्ता कहते हैं। और ये प्राथमिक उपभोक्ता सेकंड ट्रॉफिक लेवल का निर्माण करते हैं। इन शाकाहारियों को पुनः मांसाहारी प्राणियों द्वारा अपने भोजन के रूप में उपयोग में लिया जाता है। क्योंकि ये भोजन का उपभोग कर रहे हैं, अतः इन्हें सेकेंडरी कंज्यूमर्स कहा जाता है और इन सेकेंडरी कंज्यूमर्स के द्वारा थर्ड ट्रॉफिक लेवल बनाया जाता है। अब पुनः इन मांसाहारियों को टॉप कार्निवोर्स अथवा टर्शरी कंज्यूमर्स के द्वारा ग्रहण कर लिया जाता है और ये tertiary consumers fourth trophic level का निर्माण करते हैं।
कई बार हम डीकम्पोजर्स को भी ट्रॉफिक लेवल के अंतर्गत सम्मिलित करते हैं और इन डीकम्पोजर्स को हम टॉप पर इंक्लूड करते हैं या सबसे ऊपर रखते हैं, क्योंकि यही डीकम्पोजर्स सभी जीवों के द्वारा लॉक किए गए न्यूट्रिएंट्स को पुनः प्रकृति को लौटाने का कार्य करते हैं। तो इस प्रकार आपने देखा कि किस प्रकार अलग-अलग जीव अलग-अलग ट्रॉफिक लेवल्स का निर्माण कर रहे हैं। किसी भी इकोसिस्टम की ट्रॉफिक स्ट्रक्चर तथा ट्रॉफिक फंक्शन को डायग्राम्स की सहायता से दिखाया जा सकता है। ये डायग्राम्स ग्रीस में पाए जाने वाले पिरामिड की आकृति के होते हैं, अतः इन्हें ECOLOGICAL PYRAMIDS या पारिस्थितिकीय पिरामिड कहा जाता है। सर्वप्रथम चार्ल्स एल्टन नामक वैज्ञानिक ने इन पिरामिड्स की सहायता से इकोसिस्टम के ट्रॉफिक फंक्शन को एक्सप्लेन किया, अतः इन्हें एल्टोनियन पिरामिड्स भी कहा जाता है। इन ECOLOGICAL PYRAMIDS में विभिन्न ट्रॉफिक लेवल्स के जीव स्थित होते हैं। अगर हम पिरामिड्स की आकृति देखें तो हम पाएंगे ये पिरामिड्स या तो सीधे हो सकते हैं, अर्थात इनका आधार चौड़ा तथा जैसे जैसे हम शीर्ष की तरफ जाते हैं शीर्ष नैरो होता जाता है या संकरा होता जाता है। तो इस शेप के पिरामिड्स को अपराइट अथवा सीधे पिरामिड्स कहा जाता है। इसके विपरीत कुछ पिरामिड्स ऐसे भी होते हैं जिनमें शीर्ष तो संकरा होता है और जैसे जैसे हम आधार की तरफ जाते हैं वैसे वैसे ये चौड़ा होता जाता है। तो ऐसे पिरामिड्स को इन्वर्टेड पिरामिड्स का नाम दिया जाता है। तो अलग-अलग इकोसिस्टम्स में हमें दो प्रकार के पिरामिड्स नज़र आएंगे, अपराइट पिरामिड तथा इन्वर्टेड पिरामिड। इकोसिस्टम में जीवों की संख्या, बायोमास तथा एनर्जी के प्रवाह के आधार पर विभिन्न प्रकार के पिरामिड्स एक्सप्लेन किए जाते हैं, जिन्हें पिरामिड्स ऑफ नंबर नाम ही बता रहा है, यह जीवों की संख्या पर आधारित है। पिरामिड्स ऑफ बायोमास जीवों के जैव भार पर आधारित है तथा पिरामिड्स ऑफ एनर्जी जो कि विभिन्न जीवों में ऊर्जा के प्रवाह के आधार पर आधारित है, बांटा गया है।
इकोसिस्टम में पाए जाने वाले पिरामिड्स को तथा उनकी शेप्स को हम इस फ्लो चार्ट के द्वारा समराइज कर सकते हैं, संक्षेप में समझा सकते हैं। तो तीन प्रकार के पिरामिड्स हैं, pyramids of number. Pyramid of number सीधा भी हो सकता है, उल्टा भी हो सकता है। अलग-अलग इकोसिस्टम जैसे कि ग्रासलैंड इकोसिस्टम अथवा क्रॉपलैंड इकोसिस्टम में यह सीधा नजर आएगा, जबकि अगर हम एक वृक्ष को इकोसिस्टम माने तो यहाँ पर पिरामिड ऑफ नंबर आपको उल्टा नजर आएगा। तो संख्या के आधार पर जो पिरामिड्स हैं वह सीधे अथवा अपराइट भी हो सकते हैं, उल्टे अथवा इन्वर्टेड भी हो सकते हैं। इसी तरीके से जब जैव भार के आधार पर पिरामिड्स बनते हैं तो उनकी शेप भी अपराइट अथवा इन्वर्टेड अर्थात सीधी अथवा उल्टी हो सकती है। अगर हम लैंड अथवा एक्वेटिक इकोसिस्टम्स की बात करें तो हम पाएंगे कि यह सीधी आकृति के होते हैं, लेकिन अगर हम समुद्री इकोसिस्टम की बात करें तो हम पाएंगे कि पिरामिड ऑफ बायोमास उल्टी आकृति का भी या इन्वर्टेड आकृति का भी दिख सकता है। इन दोनों के विपरीत पिरामिड ऑफ एनर्जी आपको सदैव अपराइट नजर आएगा। तो this is important, यह बात आप नोट कर लें कि पिरामिड ऑफ एनर्जी हमेशा सीधा होता है, हमेशा अपराइट होता है। इसके बारे में हम विस्तार से और आगे देखेंगे। सर्वप्रथम हम बात करते हैं नंबर पिरामिड की। तो जैसा कि हम देख चुके हैं, पिरामिड ऑफ नंबर किसी भी इकोसिस्टम में विभिन्न ट्रॉफिक लेवल्स पर पाए जाने वाले प्रोड्यूसर्स तथा कंज्यूमर्स की संख्या के मध्य संबंध को दर्शाता है। जब हम किसी क्रॉप लैंड की अथवा ग्रास लैंड की बात करते हैं तो यहाँ पर हमें नंबर का पिरामिड सदैव सीधा नज़र आता है, क्योंकि किसी भी ग्रास लैंड में प्रोड्यूसर्स की संख्या अथवा ग्रीन प्लांट्स की संख्या सबसे ज़्यादा होती है। इसके पश्चात इन ग्रीन प्लांट्स को खाए खाने वाले शाकाहारियों की संख्या कम होती है, अतः बेस की अपेक्षा यह हिस्सा थोड़ा सा संकरा हो जाता है।
हर्बीवोर्स के पश्चात जो कार्निवोर्स हैं, वह और कम संख्या में पाए जाते हैं और टॉप कार्निवोर्स अथवा टॉप कंज्यूमर्स तो सामान्यतः दो या चार की संख्या में ही पाए जाते हैं। तो जैसे जैसे हम आधार से शीर्ष की तरफ बढ़ रहे हैं, वैसे वैसे हम देख रहे हैं कि जीवों की संख्या कम होती जा रही है। अतः हमें पिरामिड इस शेप में मिलता है, चौड़ा आधार, संकरा शीर्ष, और इसे अपराइट पिरामिड के नाम से जाना जाता है। लेकिन अगर हम एक ट्री इकोसिस्टम की बात करें जिसमें प्रोड्यूसर का कार्य एक वृक्ष के द्वारा किया जा रहा है, तो वृक्ष संख्या में एक है, अतः जो आधार होगा वह नैरो होगा। इस वृक्ष पर अनेक प्रकार के पक्षी पाए जाते हैं, तो संख्या अधिक हो गई। इन पक्षियों पर अनेक प्रकार के परजीवी पाए जाते हैं। एक पक्षी पर ही परजीवियों की संख्या काफ़ी अधिक होती है और प्रत्येक परजीवी पर फिर हाइपर पैरासाइट्स अथवा अनेक सूक्ष्म जीव स्थित होते हैं। तो यहाँ हम देख रहे हैं कि नीचे से ऊपर जाने पर जीवों की संख्या बढ़ती जा रही है, अतः हमें उल्टी आकृति का या इन्वर्टेड पिरामिड प्राप्त होता है। तो हम पहले देख चुके हैं कि नंबर पिरामिड कुछ केसेस में सीधा होता है, जबकि कुछ केसेस में यह इन्वर्टेड आकृति का होता है। इसके पश्चात हम बात करते हैं पिरामिड ऑफ बायोमास की। पिरामिड ऑफ बायोमास विभिन्न जीवों के जैव भार से संबंधित होता है। सामान्यतः यह जैव भार शुष्क भार के रूप में लिया जाता है। तो यहाँ हम देखेंगे कि अलग-अलग इकोसिस्टम्स में आपको अपराइट तथा इन्वर्टेड दोनों ही शेप्स देखने को मिल रही हैं। सामान्यतः स्थलीय इकोसिस्टम्स में जो प्राइमरी प्रोड्यूसर्स अथवा ग्रीन प्लांट्स होते हैं, इनका बायोमास मैक्सिमम होता है, सर्वाधिक होता है। और जैसे जैसे हम शीर्ष की तरफ जाते हैं वैसे वैसे जैव भार में कमी आती जाती है। तो इस प्रकार प्रोड्यूसर्स की तुलना में हर्बीवोर्स का जैव भार कम होता है, हर्बीवोर्स की तुलना में प्राइमरी कंज्यूमर्स का और भी कम, और प्राइमरी कंज्यूमर्स की तुलना में टॉप कंज्यूमर्स का जैव भार और कम होता जाता है। तो हमें अपराइट प्रकार का या सीधी आकृति का पिरामिड प्राप्त होता है।
इसके विपरीत अगर हम जलीय इकोसिस्टम की बात करें तो जलीय इकोसिस्टम में यद्यपि बहुत से प्रोड्यूसर्स होते हैं, फाइटोप्लैंक्टन्स के रूप में ये पाए जाते हैं, संख्या अधिक होते हुए भी इनका जैव भार कम होता है। अतः जो आधार होता है पिरामिड का वह संकरा होता है। इन फाइटोप्लैंक्टन्स को अनेक छोटी मछलियों के द्वारा खाया जाता है। इन छोटी मछलियों का जैव भार इन प्रोड्यूसर्स की तुलना में अधिक होता है। पुनः इन छोटी मछलियों को बड़ी मछलियों के द्वारा खा लिया जाता है और बड़ी मछलियों का अगर हम जैव भार निकालें तो यह और अधिक होता है। तो इस प्रकार आप देख रहे हैं कि जैसे जैसे हम शीर्ष की तरफ बढ़ रहे हैं वैसे वैसे जैव भार में भी वृद्धि होती जा रही है। तो इस प्रकार एक्वेटिक इकोसिस्टम में जैव भार पर आधारित पिरामिड आपको इन्वर्टेड या उल्टा नजर आएगा। तीसरे प्रकार का पिरामिड होता है एनर्जी का पिरामिड या ऊर्जा का पिरामिड। किसी भी इकोसिस्टम में पिरामिड ऑफ एनर्जी हमेशा अपराइट होगा, सदैव आपको सीधा नजर आएगा। चाहे हम टेरेस्ट्रियल इकोसिस्टम की बात करें, स्थलीय इकोसिस्टम की बात करें अथवा जलीय इकोसिस्टम की बात करें, एक वृक्ष की बात करें अथवा वन की बात करें, सदैव सीधा पिरामिड आपको देखने को मिलेगा। ऐसा क्यों? ऐसा इसलिए क्योंकि जैसे जैसे हम एक ट्रॉफिक लेवल से दूसरे ट्रॉफिक लेवल की तरफ जाते हैं वैसे वैसे एनर्जी की मात्रा कम होती जाती है। यहाँ आप देख रहे हैं कि प्राइमरी प्रोड्यूसर्स सनलाइट को ग्रहण कर रहे हैं और सनलाइट को कन्वर्ट कर रहे हैं भोजन ऊर्जा के रूप में। यह भोजन ऊर्जा जब प्राइमरी कंज्यूमर्स के द्वारा ग्रहण की जाती है तो इसका बहुत सा भाग विभिन्न प्रकार की जैविक क्रियाओं में अथवा हीट के रूप में लॉस्ट हो जाता है। तो 100 में से सिर्फ 10% भाग ही ऐसा है जो कि प्राइमरी कंज्यूमर्स तक पहुंचा। प्राइमरी कंज्यूमर्स के पश्चात सेकेंडरी कंज्यूमर्स तक जब एनर्जी ट्रांसफ़र होती है तब भी यही सेम प्रोसेस रिपीट होता है। अधिकांश भाग, लगभग 90% भाग विभिन्न प्रकार की जैविक क्रियाओं को करने में तथा हीट के रूप में लॉस्ट हो जाता है। तो 10% में से सिर्फ 1% भाग ही ऐसा होता है जो कि अगले ट्रॉफिक लेवल यानी प्राइमरी से सेकेंडरी कंज्यूमर्स तक पहुंचा।
सेकेंडरी से टर्शरी और टर्शरी से टॉप कंज्यूमर्स तक पहुँचने में भी यही प्रोसेस रिपीट होता है। लगभग 90 प्रतिशत भाग विभिन्न प्रकार की जैविक क्रियाओं में तथा ऊर्जा के रूप में निकल जाता है। तो जैसे जैसे हम आधार से शीर्ष की तरफ जा रहे हैं वैसे वैसे एनर्जी की मात्रा कम होती जा रही है। यही वजह है कि एनर्जी पिरामिड आपको हमेशा अपराइट ही नज़र आएगा, अर्थात आधार सर्वाधिक चौड़ा और शीर्ष संकरा, क्योंकि नीचे से ऊपर जाने तक अधिकांश एनर्जी लॉस्ट हो रही है हीट के रूप में अथवा व्यर्थ जा रही है। तो इस प्रकार हम देख सकते हैं कि किसी भी इकोसिस्टम की फंक्शन तथा उसकी संरचना को भली भांति समझाने के लिए एनर्जी पिरामिड सर्वाधिक उपयुक्त माध्यम है, क्योंकि यह एनर्जी फ्लो के माध्यम से थर्मोडायनामिक्स के रूल्स को समझाते हुए किसी भी इकोसिस्टम की संरचना की व्याख्या करता है। यहीं पर आपको मैं एनर्जी के एक रूल के बारे में, 10% एनर्जी रूल के बारे में भी बताना चाहूँगी। अभी हमने पिछले चित्र में देखा कि एक ट्रॉफिक लेवल से अगले ट्रॉफिक लेवल तक एनर्जी की कुल मात्रा का सिर्फ 10% भाग ही ट्रांसफ़र हो पाता है। अतः विभिन्न ट्रॉफिक लेवल्स के मध्य ऊर्जा का ट्रांसफ़र बहुत ही इनएफिशिएंट है, इसकी दक्षता अत्यंत कम है। लगभग 10% दक्षता से ही ऊर्जा का स्थानांतरण हो सकता है। अतः टॉप लेवल तक जाते जाते बहुत कम एनर्जी या बहुत कम ऊर्जा पहुँच पाती है। यही वजह है कि किसी भी फूड चेन में लिंक्स की संख्या अथवा कड़ियों की संख्या सीमित होती है। सामान्यतः यह 3 से 5 ही होती है, क्योंकि लास्ट लिंक तक पहुँचते पहुँचते एनर्जी की मात्रा अत्यंत कम हो जाती है और इससे अधिक ऊर्जा का ट्रांसफ़र होना संभव नहीं होता या जीव के लिए किसी काम का नहीं होता। तो इसे कहा जाता है 10% एनर्जी रूल। यह प्रत्येक इकोसिस्टम में प्रत्येक स्थिति में सत्य है, सही है और इसीलिए किसी भी फूड चेन में लिंक्स की संख्या अथवा कड़ियों की संख्या बहुत ज़्यादा नहीं होती। एनर्जी की लिमिट कड़ियों की संख्या को भी निर्धारित करती है। तो यह एक अत्यंत ही महत्वपूर्ण रूल है जो कि इकोसिस्टम में फूड चेन की संरचना को तथा इकोसिस्टम की संरचना को निर्धारित करने का कार्य करता है। धन्यवाद।